नमस्कार, स्वागत है आपका कुजर बुक यूट्यूब चैनल में। आज हम UP triple S C vdo re exam से रिलेटेड एक और practice set के साथ यहाँ पर उपस्थित हैं, जिसमें हिंदी परिज्ञान एवं लेखन योग्यता से संबंधित 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को संकलित किया गया है, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखें और सारे क्वेश्चंस को अटेंड करें और अपने आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ। अगर इसके पहले के practice set आपने अटेंड नहीं किए हैं तो आप उन्हें चैनल पर जाकर के ज़रूर चेक कर लें और अटेंड करके उन, उन्हें अपनी तैयारी मजबूत बनाएं। तो देखते हैं आज के हिंदी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। हमारा पहला क्वेश्चन है, जिन अव्ययों का संबंध वाक्य से नहीं वक्ता के हर्ष शोक आदि भावों से होता है वे होते हैं। तो ऑप्शंस हैं विस्मयादिबोधक अव्यय, संबंध सूचक अव्यय, क्रिया विशेषण या समुच्चय बोधक अव्यय। तो राइट आंसर हमारा जो हो जाएगा वो है ऑप्शन ए यानी विस्मयादिबोधक अव्यय। अगला प्रश्न है, ने का प्रयोग किस कारक के साथ होता है? ऑप्शन है करण, कर्ता, कर्म या संप्रदान। सही उत्तर हमारा है ऑप्शन बी यानी कर्ता के साथ। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? बेटी बेटियां, डिबिया डिबिये, श्रोता श्रोतागण, वधु वधुएं। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी यानी डिबिया डिबिये। ये जो है ये सही नहीं है। इसके अलावा जो तीनों दिए हुए हैं वो एक वचन और बहुवचन का सही जोड़ा है। अगला प्रश्न, रसखान, रहीम, देव, रत्नाकर आदि कवि मुख्यतः किस बोली में रचना करते थे? ऑप्शन है अवधी, ब्रजभाषा, बघेली या मगधी। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन बी है यानी ब्रजभाषा में। अगला प्रश्न, पक्षी दाना चुग रहा है में पक्षी रेखांकित शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। पंकज, अंडज, खग या नभचर। तो राइट आंसर हमारा जो हो जाएगा वो है ऑप्शन ए यानी पंकज। पंकज बोलते हैं कमल को, यानी पंकज जो पर्यायवाची होता है वो कमल का होता है। तो जो पंकज के अलावा जो तीनों दिए हुए हैं वो पक्षी के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न, मेरा आज खाने का मन नहीं होता, अशुद्ध अंश स्पष्ट कीजिए। मेरा आज खाने का या मन नहीं होता। तो सही उत्तर जो हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन डी यानी मन नहीं होता। अगला प्रश्न, इसमें अशुद्ध, इसमें शुद्ध शब्द है अध्ययन, अध्ययन या, तो इसमें वर्तनी किसकी शुद्ध लिखी हुई है, आपको इसका चयन करना है। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी यानी अध्ययन लिखा जाता है। अगला प्रश्न, जिसे क्षमा ना किया जा सके के लिए एक शब्द है अक्षमा, अक्षाम्य, अक्षम्य या अक्षम्य। तो सही उत्तर हमारा जो हो जाएगा वो है ऑप्शन डी यानी अक्षम्य। अगला प्रश्न, हाहाकार हुआ क्रंदन में कठिन वज्र होते थे चूर, पंक्ति में कौन सा रस है? विभत्स, भयानक, शांत या करुण। राइट आंसर हमारा है ऑप्शन बी यानी इसमें भयानक रस है। अगला प्रश्न, अनुस्वार का चिन्ह है स्वर के पहले दो बिंदु, स्वर के ऊपर चंद्र बिंदु, स्वर के आगे दो बिंदु या स्वर के ऊपर एक बिंदु। तो सही उत्तर हमारा है ऑप्शन डी, यानी स्वर के ऊपर एक बिंदु जो है वो अनुस्वार को प्रदर्शित करता है। अगला प्रश्न है, वाक्य में, वाक्य के किस भाग में त्रुटि दी गई है उस त्रुटिपूर्ण भाग का चयन करना है। वीर सैनिक कहते हैं कि हम विद्रोही शत्रु का नाश करेंगे। तो इसमें जो त्रुटिपूर्ण भाग है वो है ऑप्शन बी, यानी कि हम विद्रोही शत्रु, विद्रोही और शत्रु दोनों एक ही होते हैं, इसलिए यहाँ पे दोनों शब्दों का एक साथ प्रयोग किया गया, इसलिए ये भाग जो इसका है वो है त्रुटिपूर्ण। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, भावयुक्त शुद्ध अनुवाद चुनना है। तो आई वॉज़ ओवरजॉयड, तो इसमें ऑप्शन देख लेते हैं इसके लिए। मैं उल्लसित था, मैं खुशी से ऊपर था, मेरा दिल बाग बाग हो गया, या मेरी खुशी ज़्यादा थी। तो राइट आंसर हमारा जो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी मेरा दिल बाग बाग हो गया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित वाक्यों में से पूर्ण वर्तमान काल को स्पष्ट कीजिए। हम अब हमारे पढ़ने का समय हो गया है, वह घूमने जा रही है, वह पढ़ रहा था, मैं बाहर जाऊंगी। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए है, अब हमारे पढ़ने का समय हो गया है। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। राम ने फिर खाली स्थान देखी, चित्र, बच्चे, तस्वीर या घोड़े। तो सही उत्तर हमारा जो इसका होगा वो होगा ऑप्शन सी, यानी तस्वीर, यानी राम ने तस्वीर देखी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से तद तत्सम तद्भव का सही युग्म है। महूक महुआ, अछवाट अखाड़ा, आद्रक अदरक, इच ईख। तो सही उत्तर हमारा इसका ऑप्शन बी, यानी अछवाट और अखाड़ा। अगला प्रश्न, वी उपसर्ग से बना शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? बहन, भीम, विमुख या वीर। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी यानी विमुख। अगला प्रश्न, राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, इस पंक्ति के दोनों चरणों में कुल मिलाकर कितनी मात्राएं हैं? ऑप्शन है चौबीस, छब्बीस, पच्चीस या तेईस। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए यानी चौबीस। अगला प्रश्न, हिंदी में शब्दों के बाद जोड़ने वाले शब्दांशों को क्या कहते हैं? सर्वनाम, परसर्ग, संज्ञा या विशेषण। तो सही उत्तर जो हमारा है वो है ऑप्शन बी यानी परसर्ग। अगला प्रश्न, क्रोध रूपी अग्नि क्रोधाग्नि या कौन सा समास है? कर्मधारय, द्वंद्व, अव्ययीभाव या बहुव्रीहि। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए है यानी कर्मधारय समास। उत्थान का निम्नलिखित में से कौन सा सही विलोम शब्द है? पतन, पातन, पतान या पाटन। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए यानी पतन। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया हुआ है, गद्यांश। तो इस पैराग्राफ को आप ध्यान से पढ़िए और इससे संबंधित नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, उनके आंसर आपको पैराग्राफ के हिसाब से लिखने हैं। तो क्वेश्चन देख लेते हैं। खेलों में निर्धन राष्ट्र भी हमसे आगे निकल गए क्योंकि वहाँ आपसी गुटबंदी, खिलाड़ियों की अपेक्षा, दोषपूर्ण नीतियाँ या खेलों को राष्ट्र सम्मान। तो इसका जो राइट आंसर हमारा हो जाएगा वो है ऑप्शन डी, यानी खेलों को राष्ट्र सम्मान। अगला प्रश्न है, गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक हो सकता है? स्वतंत्रता प्राप्त, खेलों का गिरता स्तर, ओलंपिक पदक या राष्ट्रीय प्रतियोगिताएँ। तो राइट आंसर जो हमारा है वो है ऑप्शन बी, यानी खेलों का गिरता स्तर। अगला प्रश्न है, खेलों के गिरते स्तर का कारण नहीं है दोषपूर्ण नीतियाँ, संघों की गुटबाजी, सुविधाओं का अभाव या खेलों के लिए राष्ट्रीय सम्मान। तो राइट आंसर जो है वो है ऑप्शन डी, यानी खेलों के लिए राष्ट्रीय सम्मान। अगला प्रश्न है, खेलों का नकारात्मक प्रभाव पड़ता था, पड़ता है खिलाड़ियों को सुविधा देने से, अभ्यास करने से, आपसी गुटबंदी होने से, खिलाड़ियों को सम्मान देने से। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी आपसी गुटबंदी से। अगला प्रश्न, गद्यांश के अनुसार राष्ट्र की उपलब्धियों में नहीं है शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल या कृषि। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी, यानी खेल। अगला प्रश्न है, कौन सा जोड़ा समरूपी भिन्नार्थक है? अवधि, अवधि, अनुचर, नौकर, आदि, अंत, अभिनय, नाटक। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए, यानी अवधि और अवधि। अगला प्रश्न, निम्नलिखित छह वाक्यांशों में प्रथम व अंतिम निश्चित है, शेष को उचित क्रम में व्यवस्थित करना है। तो पहला दिया है समाचार पत्रों में, फिर उसके बाद हो जाएगा प्रकाशित विज्ञापनों, यानी यह वाला हो जाएगा नंबर एक पर। फिर इसके बाद होगा द्वारा लोक उपयोगी, फिर उसके बाद में आवश्यक तथा उत्तमोत्तम पदार्थों से परिचित होते हैं। तो नंबर तीन पर हो जाएगा रा, नंबर चार पर हो जाएगा ला, फिर छठा दिया हुआ है। तो पूरा हमारा जो वाक्य बनेगा वो हो जाएगा समाचार पत्रों में प्रकाशित विज्ञापनों द्वारा लोक उपयोग आवश्यक तथा उत्तमोत्तम पदार्थों से परिचित होते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग जो मेरा राइट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन डी, यानी ये या होगा, फिर वा, फिर रा और ला। अगला प्रश्न है, गोधूम शब्द है देशज, विदेशज, तत्सम या तद्भव। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी तत्सम शब्द। गोधूम जो होता है वो गेहूं का तत्सम शब्द होता है। अगला प्रश्न है, किस छंद के प्रथम दो च, दो चरण दोहा छंद के और शेष चार चरण रोला छंद के होते हैं? ऑप्शन है कुंडलिया, उल्लाला, रोला या छप्पा। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए यानी कुंडलिया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? आलस्य, आम, आग या आसरा। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए है यानी आलस्य।
अगला प्रश्न, जिसका संबंध अध्यात्म से है उसके लिए एक शब्द होगा आध्यात्मिक, धार्मिक, शास्त्रीय या नैतिक। सही उत्तर हमारा ऑप्शन ए है, यानी आध्यात्मिक। अगले प्रश्न में दो सूचियाँ दी गई हैं तो उनको आपको सुमेलित करना है। इसमें एक दूसरे इसमें विलोम शब्द दिए हुए हैं तो उनको आपको सुमेलित करके सही उत्तर का चयन करना है। तो सुस्त का जो विलोम हो जाएगा वो होगा चुस्त, यानी इसको ई से मिलाएँगे। स्थूल का होता है सूक्ष्म, जटिल का होता है सरल और आदान का प्रधान। तो इसके अकॉर्डिंग जो हमारा राइट आंसर है वो ऑप्शन डी है, यानी ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, हस्तलिखित का सही सामासिक विग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है? हाथ पर लिखित, हाथ से लिखित, हाथ के लिए लिखित या हाथ में लिखित। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन बी है, यानी हाथ से लिखित। अगला प्रश्न, गौरव का लाघव से वही संबंध है जो नकद का फिर खालिस्तान दिया हुआ से है। तो ऑप्शन देखते हैं, अकल, मूल, सकल या दिमाग। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी यानी मूल। तुम्हारा वाक्य बनेगा गौरव का लाघव से वही संबंध है जो नकद का मूल से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द देशज नहीं है? टोपी, पेट, लाठी या गमला। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन डी यानी गमला। अगला प्रश्न, दिए गए वाक्य में त्रुटिपूर्ण अंश का चयन करना है। तो वाक्य देख लेते हैं। कृपया आप ही यह बताने की कृपा करें कि दिल्ली कब चलना है। तो इसमें जो त्रुटिपूर्ण भाग है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए यानी कृपया आप ही। अगला प्रश्न, दुम दबाकर भागना मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? डराकर भागना, बिना डर के भागना, डर कर भागना या डर को भगाना। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी यानी डर कर भागना। अगला प्रश्न, कौन सा वाक्य कौन सा वाक्य सातत्य बोधक भविष्यकाल में है? तो ऑप्शन देखते हैं, जवान देश की सेवा करते रहेंगे, शायद विनोद चला गया, मैं लखनऊ जाऊंगा, कृष्ण मुरली बजाएगा। तो सही उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए यानी जवान देश की सेवा करते रहेंगे। अगला प्रश्न, टेस्टिमोनियल का हिंदी अनुवाद है अनुशंसा पत्र, स्तुति पत्र, प्रमाण पत्र या परिचय पत्र। तो राइट आंसर हमारा जो है वो है ऑप्शन सी यानी प्रमाण पत्र। अगला प्रश्न है, कालिंदी का पर्यायवाची क्या है? ऑप्शन है सरस्वती, लक्ष्मी, गंगा या यमुना। तो राइट आंसर हमारा जो हो जाएगा वो है ऑप्शन डी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? वेदना, अध्याय, त्याग या नेत्र। तो सही उत्तर हमारा जो है वो है ऑप्शन ए यानी वेदना। यानी वेदना शब्द जो दिया है ये स्त्रीलिंग है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्य में क्रिया विशेषण पदबंध क्या है? उस पहाड़ी के पीछे मेरा गांव है। ऑप्शंस हैं उस पहाड़ी के पीछे, उस पहाड़ी मेरा गांव है या के पीछे। तो सही उत्तर जो हो जाएगा वो है ऑप्शन ए यानी उस पहाड़ी के पीछे। अगला प्रश्न है, वियोग श्रृंगार रस की कितनी दशाएं मानी गई हैं? आठ, छः, दस या चार। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी यानी दस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या प्रशंसा सूचक विस्मयादिबोधक अव्यय नहीं है? साधु साधु, सुंदर, बाप रे बाप या शाबाश। सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी यानी बाप रे बाप। अगला प्रश्न है, जो किसी का अनुवाद ना हो के लिए एक शब्द होगा अपभ्रंश, अपठनीय, अपठित या मौलिक। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी यानी मौलिक। अगला प्रश्न है, यद्यपि वह बीमार था परंतु वह मेला गया वाक्य में त्रुटियां सुधारनी है। तो जो त्रुटि रहित जो इसमें वाक्य है वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी यानी यद्यपि वह बीमार था तथापि वह मेला देखने गया। ये वाला हमारा जो वाक्य है ये एकदम सही हो जाएगा, इसमें त्रुटि नहीं है। अगला प्रश्न है, माला फेरत जुग भया गया न मन का फेर, कर का मन का डारी के मन का मन का फेर। इस पंक्ति में अलंकार है रूपक, श्लेष, यमक या उपमा। सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी है यानी यमक अलंकार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द हास्य का विलोमार्थी है? शौर्य, उपहास, रुदन या हास। सही उत्तर हमारा ऑप्शन सी यानी रुदन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? मैं, वह, जो या कोई। तो सही उत्तर हमारा ऑप्शन डी यानी कोई। अगला प्रश्न, उपविराम का चिन्ह है। तो उपविराम को प्रदर्शित किया जाता है ऑप्शन ए, यानी हमारा ऑप्शन ए सही है, ये हमारा उपविराम हो जाएगा। तो ये थे हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कर दें और ऐसी इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.